हर ऑर्गेनिज्म कोशिश करता है कि बेहतर तरीके से सर्वाइव करे, जिंदा रहे इस अर्थ के ऊपर। पॉपुलेशन मतलब एक ही स्पीसीज के ऑर्गेनिजम्स जो एक पर्टिकुलर इलाके में रह रहे हैं और साथ में ब्रीड कर रहे हैं, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं। सबसे कम तापमान कहां होता है? मीन एनुअल टेम्परेचर माइनस में गया हुआ है तापमान कहां होगा? आर्कटिक अंटार्कटिक रीजन में। अगर आप देखें तो कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो बहुत ब्रॉड टेम्परेचर रेंज को झेल सकते हैं। जैसे आप ह्यूमन बींग्स की ही बात करें, अगर आपके कान नाक बहुत बड़े बड़े हुए हैं ना, लंबे लंबे हुए, सरफेस एरिया ज्यादा हुआ तो हीट ज्यादा लॉस होगी। माइकोराइजा, माइको मतलब फंगस, राइजा मतलब root of higher plant. So hello everyone, कैसे हैं आप सब लोग? I hope each and every one of you is doing absolutely good. My name is doctor Vipin Kumar Sharma और मैं आप सभी लोगों का तहे दिल से स्वागत करता हूं हमारे इस प्यारे से चैनल Competition Wallah के ऊपर in the mind map series, जहां पर आज हम एक यूनिट को स्टार्ट करने वाले हैं जिसका नाम है ecology और चैप्टर का नाम है organisms and populations. तो इस यूनिट को स्टार्ट करने से पहले इस यूनिट का मतलब समझा जाए। ecology आप अगर देख रहे हैं तो यहाँ पे दो शब्दों के मेल से ये एक बड़ा शब्द बना हुआ है। लॉजी का मतलब हम लोग ऑलरेडी जानते हैं क्योंकि हम मॉर्फोलॉजी पढ़ चुके हैं, हम biology की डेफिनेशन पढ़ चुके हैं। लॉजी का मतलब होता है स्टडी, यानी पढ़ाई करना, अध्ययन करना। किस चीज का? इको का। ecology में हम लोग इको की पढ़ाई कर रहे हैं और इको का मतलब क्या होता है? Eco is a word taken from another word oikos, जिसका मतलब होता है घर, यानी आप जहां पे रहते हैं आप उसी जगह की स्टडी कर रहे हैं। अब मैं लेट से एक जगह पर रह रहा हूं तो मेरी इंटरेक्शन हो रही है काफी सारी लिविंग ऑर्गेनिज्म से भी। भाई मेरी स्किन के ऊपर भी कुछ बैक्टीरिया रह रहे हैं, मेरे इंटेस्टाइन में भी कुछ बैक्टीरिया रह रहे हैं। सुबह सुबह मैंने रोटी खाई है जो कि वीट की बनी हुई थी, तो वीट क्रॉप से वो रोटी मुझ तक पहुंच रही है। यानी हम काफी सारे लिविंग ऑर्गेनिज्म से इंटरेक्ट करते हैं। हमारे घर पे पेट है तो उसके साथ भी हम लोग इंटरेक्ट करते हैं, फैमिली मेंबर्स हैं जो हमारी ही स्पीसीज के हैं, ह्यूमंस ही हैं, उनके साथ भी हम इंटरेक्ट करते हैं। तो अलग-अलग लिविंग ऑर्गेनिजम्स के साथ इंटरेक्शन हमारा चल रहा होता है। वो हमारी स्पीसीज के लिविंग ऑर्गेनिजम्स भी हो सकते हैं, अदर स्पीसीज के भी हो सकते हैं। और इसके साथ नॉन लिविंग चीजें जो हैं, अबायोटिक फैक्टर्स जो हैं, इनके साथ भी हमारा इंटरेक्शन हो रहा होता है। भाई अगर टेम्परेचर प्रॉपर नहीं होगा तो आपके एंजाइम ठीक से काम नहीं कर पाएंगे, लाइट प्रॉपर नहीं होगी तो प्लांट खाना नहीं बना पाएंगे, वाटर प्रॉपर नहीं होगा तो आपकी बॉडी हाइड्रेटेड नहीं रह पाएगी, प्लांट को भी आपका जमीन से वाटर की रिक्वायरमेंट होती है। सॉइल अगर अच्छी होगी तभी प्लांट अच्छे तरीके से ग्रो कर पाएंगे। अगर प्लांट अच्छे तरीके से ग्रो कर पाएंगे तो उनको खाने के लिए हर्बीवोर एनिमल्स आएंगे। हर्बीवोर्स अगर अपना नंबर बढ़ा रहे होंगे तो उनको खाने के लिए शाकाहारी कार्निवोर्स एनिमल्स आएंगे। यानी ओवरऑल एक पूरा इकोसिस्टम डेवलप होगा जहां पर काफी सारे एनिमल्स, काफी सारे प्लांट्स साथ में रहते हैं। ये सब हम ecology के अंदर पढ़ रहे होते हैं। तो ecology एक टर्म है जो कि हैकल साहब ने हमें दी और यहां पर आप इंटरेक्शंस के बारे में पढ़ रहे होते हो। आप इंटरेक्ट किसके साथ कर रहे हो? अपने बायोटिक एनवायरनमेंट के साथ।
यानी आपके आसपास जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म हैं उनसे आपका कैसा इंटरेक्शन है, प्लस अबायोटिक फैक्टर्स के साथ यानी नॉन लिविंग चीजों के साथ, जैसे टेम्परेचर, वाटर, सॉइल जो मैंने बताया, ये नॉन लिविंग फैक्टर्स हैं लेकिन आपके सर्वाइवल के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है। तो ecology जो है इसके काफी सारे लेवल्स हम लोग बना देते हैं इसको आसानी से पढ़ने के लिए। सबसे अगर आपको मिनिमम लेवल पे ecology पढ़नी है तो कम से कम आपको एक लिविंग ऑर्गेनिज्म तो चाहिए ही चाहिए, क्योंकि ecology का मतलब ही क्या है, it deals with interaction between organisms. तो एक ऑर्गेनिज्म तो एकदम मिनिमम है जिसके ऊपर आप रिसर्च कर रहे हो। तो ये जो टाइप ऑफ ecology है जिसमें आप एक ऑर्गेनिज्म के बारे में पढ़ते हो उसे ऑर्गेनिज्मिक ecology कहा जाता है। और जब आप एक ऑर्गेनिज्म के बारे में स्टडी करोगे तो आप क्या पढ़ लोगे ज्यादा से ज्यादा, उसके अंदर कैसे ऑर्गन्स हैं, उसके अंदर कैसे ऑर्गन सिस्टम्स हैं, उसके अंदर प्रोसेसेस कैसे हो रहे हैं, केमिकल रिएक्शंस कौन से हो रहे हैं, उसके अंदर क्या कोई स्पेशल फीचर है, क्या कोई अडेप्टेशन है, यही सारी चीजें पढ़ लोगे। यस, तो जाहिर सी बात है आप मैक्स टू मैक्स उसकी फिजियोलॉजी पढ़ लोगे। इसीलिए इस ऑर्गेनिज्मिक ecology को फिजियोलॉजिकल ecology भी कहा जाता है कि ये जो ऑर्गेनिज्म है जिसपे हम स्टडी कर रहे हैं इसके अंदर किस हिसाब की फिजियोलॉजी है, कौन-कौन से केमिकल रिएक्शंस इसके अंदर चलते हैं, कौन-कौन से प्रोसेसेस इसमें होते हैं एंड किस हिसाब से ये सर्वाइव करता है एंड रिप्रोड्यूस करता है। हर ऑर्गेनिज्म कोशिश करता है कि बेहतर तरीके से सर्वाइव करे, जिंदा रहे इस अर्थ के ऊपर और ज्यादा से ज्यादा रिप्रोड्यूस करे। ज्यादा से ज्यादा रिप्रोड्यूस करना, इसे कहा जाता है रिप्रोडक्टिव फिटनेस। अगर आप किसी भी प्रकार के माहौल में कैसी भी परिस्थितियां हैं, चाहे फेवरेबल हो चाहे अनफेवरेबल हो, अगर उसमें आप एक ऐसी स्ट्रेटजी अपनाते हो जिसमें आप रिप्रोडक्शन कर पा रहे हो, आप नए बच्चे पैदा कर पा रहे हो, तो नेचर खुद आके आपकी पीठ पे थपकी मारेगी और कहेगी कि आप डिजर्व करते हो इस अर्थ पे रहना। क्योंकि काफी सारी ऐसी स्पीसीज होती हैं, काफी सारे ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं, उनमें आप जरा से भी अनफेवरेबल कंडीशन दे दोगे वो रिप्रोड्यूस नहीं कर पाते। वो बच्चे ही पैदा नहीं कर रहे हैं तो उनकी जनरेशन आगे कैसे बढ़ेंगी? तो जाहिर सी बात है नेचर उनको एक्सटिंक्ट कर देगा, इस अर्थ पे से भगा देगा। लेकिन काफी ऐसे ऑर्गेनिजम्स जो कि अपने आप को चेंज करते रहते हैं और अपनी रिप्रोडक्टिव एबिलिटीज को, अपनी रिप्रोडक्टिव स्ट्रेटजीज को और एडवांस करते रहते हैं विद टाइम कि कैसी भी परिस्थिति आए, कैसी भी कंडीशन आए, हम रिप्रोड्यूस कर लेंगे, हम नए बच्चे पैदा कर लेंगे, हम इस अर्थ पे ज्यादा प्रोजेनीज लीव करेंगे। तो जाहिर सी बात है उनको नेचर शाबाशी देता है और उनको एक्सटिंक्ट नहीं होने देता। इसी को सर्वाइवल ऑफ द फिटेस्ट हम लोग कहते हैं। तो ये भी रिप्रोडक्शन से रिलेटेड है। जितना ज्यादा रिप्रोडक्शन, जितना ज्यादा रिप्रोडक्टिव फिटनेस, उतने आपके सर्वाइवल के चांसेस ज्यादा। अब एक ऑर्गेनिज्म से आगे जो लेवल आता है ecology का, यह है पॉपुलेशन ecology. इस चैप्टर का नाम ही है organism and population, तो इन्हीं दोनों चीजों के बारे में यहां हम डिटेल में पढ़ रहे होंगे।
पॉपुलेशन ecology क्या है दोस्त? पॉपुलेशन मतलब एक ही स्पीसीज के ऑर्गेनिजम्स जो एक पर्टिकुलर इलाके में रह रहे हैं और साथ में ब्रीड कर रहे हैं, यानी सेक्सुअल रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, इसे हम पॉपुलेशन कहते हैं। हमें अच्छे तरीके से पता है। फॉर एग्जांपल हम इंडिया की पॉपुलेशन की अगर बात करते हैं तो लगभग 150 करोड़ के आसपास आपकी पॉपुलेशन है। तो हमने एरिया क्या ले लिया? इंडिया। हम सिर्फ इंडियन कंट्री की बात कर रहे हैं। यहां पर हमने स्पीसीज कौन सी ले ली? ह्यूमन पॉपुलेशन हम कह रहे हैं, तो सिर्फ ह्यूमन हम लोग काउंट कर रहे हैं, इसमें हाथी, घोड़ा, बैल, बकरी, भेड़ ये सब काउंट नहीं कर रहे, सिर्फ एक स्पीसीज की हम लोग काउंटिंग कर रहे हैं। और ये आपस में आपके क्या करते हैं? ब्रीड करते हैं, इसीलिए नए नए ह्यूमंस भी पैदा होते रहते हैं। इसे हम कहते हैं पॉपुलेशन ecology. तो ऑर्गेनिजम्स ऑफ सेम स्पीसीज, जैसे ह्यूमन ले लिए, लिविंग इन एन एरिया, चाहे गांव की पॉपुलेशन ले लो, चाहे एक शहर की ले लो, चाहे एक जिले की ले लो, चाहे एक स्टेट की ले लो, चाहे पूरे देश की ले लो, चाहे पूरे विश्व की ले लो, वो एरिया आपको डिफाइन करना पड़ेगा। और ये आपके ब्रीड कर रहे होते हैं, साथ में रिप्रोड्यूस कर रहे होते हैं, ये पॉपुलेशन तैयार करते हैं। इस पॉपुलेशन की स्टडी करना इस पॉपुलेशन ecology. फिर पॉपुलेशन से भी ऊपर आता है कम्युनिटी ecology. कम्युनिटी में क्या है? जितने भी लिविंग ऑर्गेनिज्म है एक इलाके में रह रहे। अब इंडिया में हमने क्या कर दिया? एरिया लोकेट कर दिया। इंडिया की हम लोग बात कर रहे हैं, जितने भी लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं सब के सब कम्युनिटी बना रहे हैं। ह्यूमन भी आ गए, डॉग्स भी आ गए, बफेलो भी आ गई, सब जितने लिविंग ऑर्गेनिज्म, पेड़ भी आ गए, पक्षी भी आ गए, जितने लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं, all the biotic species in a particular area, कितना भी छोटा एरिया ले लो, कितना भी बड़ा एरिया ले लो, आपकी मर्जी है, इसे कम्युनिटी कहते हैं। सिर्फ लिविंग ऑर्गेनिजम्स की यहां बात होगी, कोई अबायोटिक फैक्टर अभी तक नहीं आया है, ना ऑर्गेनिज्म में, ना पॉपुलेशन में, ना कम्युनिटी में। इकोसिस्टम जो हमारा अगला चैप्टर है, इसे क्या कहा जाता है? फंक्शनल यूनिट ऑफ ecology. क्योंकि कोई भी चीज फंक्शनल कब होगी? जब बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर साथ साथ रहेंगे। अब आप यहां पर एज अ ह्यूमन बीइंग खड़े हो, मैं कहूं कि आपको पानी नहीं मिलेगा, अब एक अबायोटिक फैक्टर मैं आपके जीवन से रिमूव कर रहा हूं, आज के बाद आपको पानी नहीं मिलेगा, आप सर्वाइव नहीं कर पाएंगे। अगर मैं प्लांट को कह दूं आपको लाइट नहीं मिलेगी, तो फोटोसिंथेसिस नहीं कर पाएगा, सर्वाइव नहीं कर पाएगा। तो अबायोटिक फैक्टर है, इसीलिए दुनिया चल रही है। तो बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर के मिलन को ही तो हम लोग ecology कह रहे थे। तो बायोटिक और अबायोटिक फैक्टर का मिलन पहली बार कहां होता है? इकोसिस्टम में। तो इसे फंक्शनल यूनिट कहा। यहां पे बायोटिक अबायोटिक साथ साथ फैक्टर आ गए। बायोम क्या है? बायोम मतलब एक ऐसा इलाका जिसका खुद का क्लाइमेट होता है, जिसका खुद का क्लाइमेट होता है। जैसे यहां पर काफी सारे बायोम्स हैं। देखिए यहां पर ये जो बायोम्स बनते हैं अलग अलग प्रकार के, कैसे बनते हैं? अलग अलग बायोम में अलग अलग टेम्परेचर होता है और अलग अलग प्रेसिपिटेशन होती है। प्रेसिपिटेशन मतलब पानी, यानी वो पानी बरसात से भी आ सकता है, स्नोफॉल से भी आ सकता है। तो आपका यहां पर प्रेसिपिटेशन हमने रखा और यहां पर टेम्परेचर रखा। अब सबसे ज्यादा बारिश कहां पर होती है, सबसे ज्यादा प्रेसिपिटेशन या पानी कहां पर मिलेगा? आपका रेन फॉरेस्ट में। तो ये जो है प्रेसिपिटेशन सबसे ज्यादा कहां मिलेगी? रेन फॉरेस्ट में। देखो ट्रॉपिकल फॉरेस्ट में मिल रही है, ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट में।
और यहां पर तापमान भी अच्छा खासा है, तो यहां पे सबसे ज्यादा आपका पानी है। तो क्या ये लंबी सी जो आपको रेखा देखने को मिल रही है, क्या ये ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट मार्क कर दोगे? यस, मार्क कर देंगे सर। अब देखिए सबसे कम तापमान कहां होता है? मीन एनुअल टेम्परेचर माइनस में गया हुआ है तापमान, कहां होगा? आर्कटिक अंटार्कटिक रीजन में। तो आर्कटिक एंड अल्पाइन टुंड्रा सबसे कम तापमान, दो हमने अलग से पकड़ लिए। सबसे ज्यादा बारिश तो आपका ट्रॉपिकल रेन फॉरेस्ट, रेन आ रहा है नाम में, अलग हटा दो। सबसे कम तापमान नाम में आर्कटिक आ रहा है, इसको अलग हटा दो। सबसे आपका, आप कह सकते हैं कम बारिश कहां पर होती है? रेगिस्तान में। तो सबसे कम बारिश, प्रेसिपिटेशन सबसे कम, ये सबसे एंड में क्या देखने को मिल रहा है? ये आपको देखने को मिलेगा डेजर्ट, है ना। ये आपका कोन लाइक स्ट्रक्चर बन रहा है, तो ये क्या है? कोनीफेरस फॉरेस्ट, है ना, पाइनस वगैरह मिलेंगे यहां पर, कोन जैसा बन रहा है तो कोनीफेरस फॉरेस्ट। और बचपन में एक गेम तो जरूर खेला होगा कंप्यूटर पे, G T A Vice City, G T A San Andreas, तो यहां पर आप लिख दीजिए जी टी एक सीक्वेंस में, है ना, तो ग्रासलैंड और टेम्परेट फॉरेस्ट ये आपको देखने को मिलते हैं। ये छह के छह बायोम्स हमको याद हो गए। अब मेरे दोस्त सिंपल सी बात बताइए, ये जो बायोम है, क्या इस सारे बायोम में अब ऑब्वियसली फीचर तो आपके कांस्टेंट है कि जैसे रेन फॉरेस्ट है तो तापमान भी अच्छा खासा है और वाटर भी अच्छा खासा है, तो फीचर कांस्टेंट है, पर क्या रेन फॉरेस्ट में सारे पौधे एक जैसे होंगे? क्या आप end to end rain forest एक ही जैसा दिखेगा आपको? नहीं। अगर आप देखें, अगर आप अमेज़न रेन फॉरेस्ट की बात करें, आपने एनाकोंडा मूवी देखी होगी या कोई भी मूवी देखी होगी जिसमें जंगल दिखाते हैं, तो कहीं आपके बीच में नदी आ जाती है, है ना, कहीं आपका बीच में एक छोटा सा टापू आ जाता है, कहीं पर आप देखेंगे घास उगी हुई है, ग्रासलैंड सा है, कहीं आप देखेंगे बहुत बड़े बड़े पेड़ है, कहीं आप देखेंगे झाड़ियां हैं। तो वहां पर भी छोटे छोटे अलग अलग हैबिटेट बन सकते हैं जिनकी प्रॉपर्टी थोड़ी बहुत ऊपर नीचे हो सकती है। तो इनकी क्लाइमेटिक कंडीशन एक जैसी है, लेकिन इनमें भी पूरा का पूरा यूनिफॉर्म डिस्ट्रीब्यूशन नहीं है पेड़ पौधों का, यहां पर भी अलग अलग हैबिटेट आपको देखने को मिल सकते हैं। जैसे रेगिस्तान में भी आपको कोई तो ऐसी जगह मिलेगी, कोई तो ऐसा पैच मिलेगा जहां पे पॉन्ड होगा, जहां पे थोड़ा बहुत पानी मिलेगा, आसपास हल्की फुल्की हरियाली मिलेगी, बिल्कुल होता है, है ना। फिर आता है आपका बायोस्फीयर। नाम क्या है? बायोस्फीयर, है ना। बायो मतलब लाइफ, स्फीयर मतलब ये गोला हमारा जिसपे हम रहते हैं, अर्थ, यानी दुनिया के जितने भी इकोसिस्टम्स हैं, ये सारे छोटे छोटे इकोसिस्टम्स मिलके एक कंप्लीट अर्थ का इकोसिस्टम तैयार कर रहे होते हैं। उस पूरे इकोसिस्टम को हम लोग बायोस्फीयर कहते हैं। तो क्यूमुलेटिव जितने भी आपके इकोसिस्टम्स हैं इस धरती पे, छोटे छोटे भी, उनके सम को हम लोग क्या कहते हैं? बायोस्फीयर कह रहे होते हैं, ठीक है। अब देखिए भैया अबायोटिक फैक्टर्स कौन कौन से हैं। आपने ecology को तो यहां पर अलग अलग लेवल्स पे बांट दिया। अबायोटिक फैक्टर आपके कौन कौन से हैं? सबसे इंपॉर्टेंट, कोई पूछ ले एक अबायोटिक फैक्टर सबसे इंपॉर्टेंट क्या है, वो है आपका टेम्परेचर।
यह आपका टेम्परेचर। अगर आप देखेंगे तो इक्वेटर से पोल पे जाते जाते टेम्परेचर कम होता जाता है। हम लोग, इंडिया का काफी पार्ट आपका इक्वेटर पे है तो यहां तापमान ज्यादा है, गर्मी ज्यादा पड़ती है। लेकिन अगर आप पोल्स पे जाएंगे तो पोल्स पे आपको पता है पोलर बियर पाया जाता है, बर्फ होती है, तो वहां टेम्परेचर कम होता है। अगर आप नॉर्मल ग्राउंड पे खड़े हैं तो आपका टेम्परेचर यहां पर ज्यादा है। आप बर्फ की चोटी पर जाएंगे, है ना, पहाड़ की चोटी पर जाएंगे तो आपको टेम्परेचर कम मिलेगा। तो ग्राउंड से माउंटेन टॉप पर भी टेम्परेचर कम होता है। तो कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो बहुत लिमिटेड रेंज में पाए जा रहे होते हैं। जैसे अगर आप देखें मैंगो को, तो मैंगो आपका ट्रॉपिकल रीजन में पाया जाता है। जैसे कि भारत के अंदर मैंगो पाया जाता है, गर्मियों के मौसम में मिलता है, तो हाई टेम्परेचर की इसको आवश्यकता होती है फॉर फ्लावरिंग एंड फ्रूटिंग। अगर आप किसी ठंडी कंट्री में चले जाएं, अगर आप जर्मनी में चले जाएं तो क्या आपको मिलेगा? नहीं मिलेगा, है ना। तो ये बहुत लिमिटेड जगह पर पाया जाता है because of its specific temperature requirement. Tuna fish जो है ये भी आपकी ट्रॉपिकल आपकी पानी में मिलेगी, आपका ठंडे पानी में नहीं मिलेगी, टेम्परेट पानी में नहीं मिलेगी। तो ट्यूना फिश जो है ये भी आपकी लिमिटेड इलाकों में ही पाई जाती है, टेम्प, आपका टेम्परेट इलाकों में नहीं पाई जाती, ट्रॉपिकल इलाकों में पाई जा रही होती है। इसी हिसाब से अगर आप देखें तो पोलर बियर जो है उसको यहाँ पे हरियाणा में, दिल्ली में, राजस्थान में यहाँ लाके आप नहीं पाल सकते, है ना, क्योंकि उसकी कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स है। ऑलराइट, तो यहां पर अगर आप देखें दोस्तों तो ये टेम्परेचर जो है एंजाइम काइनेटिक्स को तो अफेक्ट करेगा ही, यानी ऑप्टिमम टेम्परेचर होता है तभी एंजाइम ठीक से काम करते हैं। तो आपकी पूरी बॉडी के जितने भी बायोकेमिकल रिएक्शंस हैं वो एक्चुअल में सारे के सारे टेम्परेचर पे ही डिपेंड कर रहे होते हैं। अगर आप देखें तो कुछ ऑर्गेनिजम्स ऐसे होते हैं जो बहुत ब्रॉड टेम्परेचर रेंज को झेल सकते हैं। जैसे आप ह्यूमन बींग्स की ही बात करें तो हमारे फौजी भाई जो हैं इनकी ड्यूटी कई बार सियाचिन में भी लगती है, कई बार लेह लद्दाख में भी लगती है, कई बार जैसलमेर में भी लगती है। तो माइनस बीस डिग्री सेल्सियस से लेके प्लस पचास डिग्री सेल्सियस तक ये सत्तर और इससे भी ज्यादा टेम्परेचर रेंज को हम झेल सकते हैं। तो हम क्या है, यूरी थर्मल, यूरी मतलब ब्रॉड रेंज, थर्मल मतलब टेम्परेचर की। और कई होते हैं स्टीनोथर्मल, इनको एक ही जगह पर आप उगा सकते हो, बहुत ज्यादा ब्रॉड रेंज में नहीं पाए जाते। जैसे यहां पर आपको देखने को मिल रहा था, ट्यूना आपको हर जगह के पानी में नहीं मिलेगी, मैंगो आपको हर जगह के लैंड पे नहीं मिलेगा, इनकी कुछ स्पेसिफिक रिक्वायरमेंट्स हैं, राइट। तो आपके जो एक्चुअल में वार्म ब्लडेड एनिमल्स होते हैं, जैसे पक्षी हैं और हम हैं मैमल्स, हम यूजुअली यूरीथर्मल होते हैं, है ना। तो यह हमारा पहला सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है। Second most important factor is, second most important factor is water. भाई जल है तो जीवन है, दुनिया की शुरुआत ही पानी में होती है। अर्थ पे भी जीवन की शुरुआत पानी में ही हुई थी, और आप चांद पे जाकर भी पानी ढूंढ रहे हैं, आप मंगल ग्रह पे भी पानी ढूंढ रहे हैं। भाई प्यास थोड़ी लगी है इसीलिए पानी थोड़ी ढूंढ रहे हैं, पानी इसलिए ढूंढ रहे हैं क्योंकि अगर इन ग्रहों पे, अगर इन उपग्रहों पे पानी मिला, इसका मतलब आगे आने वाले कुछ साल में जीवन ऑटोमेटिकली मिल जाएगा। अगर कहीं पर पानी है तो वहां पे लाइफ आपकी जनरेट हो जाएगी, इसीलिए पानी बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट है, है ना। तो पानी जो है इसमें सॉल्ट मिला हुआ होता है, तो जो आपका इनलैंड वाटर है, है ना, पीने का जो पानी है, इसमें लेस देन 5 पीपीटी सॉल्ट होता है। पीपीटी मतलब पार्ट पर थाउजेंड। अगर आपके 1000 मॉलिक्यूल पानी के हैं तो उनमें 5 मॉलिक्यूल आपके सॉल्ट के डले हुए हैं, तो आपका मीठा पानी होता है, इतना ज्यादा खारा नहीं होता। अगर आप देखें तो समुद्र में, है ना, समुद्र में आपके 30 टू 35 पीपीटी आपका सॉल्ट देखने को मिलेगा, है ना, यानी 30 से 35 कण होंगे सॉल्ट के इन 1000 मॉलिक्यूल्स ऑफ वाटर। और यहां पे अगर आप देखें तो मोर देन 100 पार्ट पर 1000 आपको देखने को मिलेंगे इन हाइपर सेलाइन लेग्यून्स। हाइपर मतलब बहुत ज्यादा, सेलाइन मतलब सेलाइनिटी, सॉल्ट है यहां पर, इतना ज्यादा खारा पानी हो जाएगा कि आप इसको झेल नहीं सकते, है ना। तो यहां पर भी कुछ ऐसे ऑर्गेनिजम्स होते हैं जो यूरीहेलाइन होते हैं, जो आपके बहुत ज्यादा सॉल्ट रेंज को झेल सकते हैं, जैसे आपका मॉली है, है ना, ग्रीन क्रैब है, और आपका कुछ स्टीनोहेलाइन होते हैं जैसे आपका गोल्ड फिश है या आपका सी टर्टल है, ये बहुत लिमिटेड सॉल्ट रेंज में ही रह सकते हैं। तो यहां भी ऑर्गेनिजम्स में प्रॉब्लम होती है। अगर आप एक फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म को मेराइन वाटर में डालोगे तो भी उसके साथ दिक्कत हो जाएगी। अब आसपास के पानी में सॉल्ट ज्यादा है तो जो फ्रेश वाटर ऑर्गेनिज्म है क्या करेगा, अपनी बॉडी से बाहर पानी भेजना स्टार्ट कर देगा न्यूट्रलाइज करने के लिए आसपास के सॉल्ट को, तो उसकी बॉडी का पूरा पानी बाहर निकल जाएगा और उसकी बॉडी लाइज हो जाएगी। सिमिलरली अगर आप मेराइन वाटर ऑर्गेनिज्म को फ्रेश वाटर में भेजते हो तो मेराइन वाटर ऑर्गेनिज्म में अच्छा खासा सॉल्ट है, जब ये आएगा फ्रेश वाटर में तो जाहिर सी बात है फ्रेश वाटर इसकी बॉडी में घुसना स्टार्ट हो जाएगा, ऑस्मोसिस हो जाएगी, पानी हाई कंसंट्रेशन से लो कंसंट्रेशन जाना शुरू हो जाएगा, तो इसकी बॉडी स्वेल हो जाएगी, यहां भी सर्वाइवल नहीं हो पाएगा। यानी क्वालिटी ऑफ वाटर भी मैटर करती है। ऐसा नहीं है कि जो ऑर्गेनिजम्स पानी में रहते हैं इन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं होती, इन्हें भी प्रॉब्लम होती है, इनके लिए क्वालिटी मैटर करती है, क्वांटिटी नहीं। अगला जो आपका क्राइटेरिया ये है लाइट। भाई लाइट आपको पता है ऑटोट्रॉफ्स के लिए सबसे इंपॉर्टेंट फैक्टर है, क्योंकि जिनको भी खाना बनाना है वो लाइट को यूज करके ही बनाएंगे, है ना। तो यहां पर भी क्वालिटी मैटर करती है, ऐसे भी आप कोई भी रेडिएशन नहीं दे सकते। अगर आपको फोटोसिंथेसिस के लिए एक्टिव रेडिएशन देनी है तो वो क्या है, फोटोसिंथेसिस चैप्टर में हम लोग पढ़ चुके हैं, 400 से 700 नैनोमीटर आपका फोटोसिंथेटिकली एक्टिव रेडिएशन मानी जाती है। अगर आप यूवी लाइट दे दोगे तो बल्कि आपको उल्टा स्किन कैंसर हो जाएगा। तो कुछ हार्मफुल लाइट्स हैं, उनसे आपको कोई मतलब नहीं होना चाहिए, आपको अच्छी क्वालिटी की लाइट यहां पर मिले तभी प्रोडक्टिविटी बढ़ पाएगी। और चौथा फैक्टर है इडेफिक फैक्टर यानी सॉइल फैक्टर। भाई सॉइल जो है इसके बनने के तरीके अलग-अलग हो सकते हैं, जैसा पत्थर टूटेगा वैसी सॉइल बनेगी। तो सॉइल कैसे बनती है, पत्थर जब टूटते हैं इनके छोटे-छोटे कण जो हैं वो सॉइल बनाते हैं, यानी वेदरिंग ऑफ रॉक से आपकी सॉइल बन रही होती है। तो अलग-अलग सॉइल का पीएच, अलग-अलग सॉइल की मिनरल कॉम्पोजिशन, अलग-अलग सॉइल की वाटर होल्डिंग कैपेसिटी यानी परकोलेशन पावर अलग-अलग होती है, तो ये अलग-अलग उपजाऊ क्षमता रखती है।
सैंडी सॉइल है, एलुवियल सॉइल है, ब्लैक सॉइल है, इनकी अलग अलग उपजाऊ क्षमता है। तो जो सॉइल ज्यादा उपजाऊ वहां पर ज्यादा प्लांट्स आपके उग रहे होंगे, उस लैंड पर ज्यादा प्लांट उग रहे होंगे, तो उन्हें खाने के लिए ज्यादा हर्बीवोर आएंगे, उन हर्बीवोर्स को देखकर ज्यादा कार्निवोर आएंगे और पूरा इकोसिस्टम डेवलप हो जाएगा। और अगर आप पानी में भी देखें, आप एक पॉन्ड में भी देखें, आप एक तालाब में भी देखें, तो तालाब में नीचे की साइड भी आपकी मिट्टी है, तो वहां पर भी जो बेस पे रहने वाले ऑर्गेनिजम्स हैं, जो बेस पे रहने वाले प्लांट और एनिमल्स हैं, जिनको बेंथिक कहा जाता है, B for base, B for benthic, तो ये भी उस मिट्टी की कॉम्पोजिशन के हिसाब से ही पाए जा रहे होते हैं। तो मिट्टी एक बहुत ही ज्यादा जरूरी, एक बहुत ही ज्यादा इंपॉर्टेंट फैक्टर है, इसको भी हमको याद रखना है। ये आपके अबायोटिक फैक्टर्स हैं। अब रिस्पॉन्स टू अबायोटिक फैक्टर, अब हमारे आसपास का तापमान चेंज हो रहा है, आपका लाइट की ड्यूरेशन जो है चेंज हो रही है, तो हम कैसे रिएक्ट करेंगे ये हमें देखना है। तो there are three major reactions. पहला आपका होता है रेगुलेटर, ये आपका एक्सटर्नल कंडीशन है। देखो तापमान हुआ 10 डिग्री सेल्सियस, आपकी बॉडी का 37 डिग्री सेल्सियस ही है। यहां हुआ 20 डिग्री सेल्सियस, आपकी बॉडी का 37 डिग्री सेल्सियस ही है। यहां हुआ 30 डिग्री सेल्सियस, आपका 37 डिग्री सेल्सियस ही है। यहां हुआ 40 डिग्री सेल्सियस, आपका 37 डिग्री सेल्सियस ही है। यहां हुआ 45 डिग्री सेल्सियस, आपका 37 डिग्री सेल्सियस ही है। यानी बाहर की कंडीशन कैसे भी चेंज हो, आप अपनी इंटरनल बॉडी कंडीशन को चेंज नहीं कर रहे, यानी आप क्या है, रेगुलेटर हैं। यानी आप क्या है, रेगुलेटर हैं। तो जो हम हैं भाई, बर्ड्स, मैमल्स, हम जो आपके होम्योथर्मिक एनिमल्स हैं, हम लोग अपने इंटरनल बॉडी टेम्परेचर को रेगुलेट कर सकते हैं। बाहर के टेम्परेचर के हिसाब से हमारी बॉडी कंडीशंस चेंज नहीं होती। लेकिन वहीं पर कुछ ऐसे ऑर्गेनिज्म होते हैं, बाहर का टेम्परेचर 5, इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी 5, बाहर का टेम्परेचर 10, इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी 10, बाहर का टेम्परेचर 15, इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी 15, बाहर के टेम्परेचर अगर 20 हुआ तो इनकी बॉडी का टेम्परेचर भी 20 हुआ। यानी ये जैसी बाहर की कंडीशन होती है वैसे ही अपनी बॉडी की कंडीशन भी कर लेते हैं। इनको कहते हैं कन्फॉर्मर्स, यानी गिव अप कर देने वाले। भाई जैसा बाहर है वैसा ही अंदर रह लेगा, हमारे अंदर रेगुलेशन की क्षमता नहीं है। तो इन्हें क्या कहा जाता है, कन्फॉर्मर्स कहा जाता है। लगभग 99% एनिमल्स, बर्ड और मैमल को छोड़ के, और कुछ एक और एक्सेप्शंस हैं, और लगभग सारे प्लांट्स ऐसे ही होते हैं, गिव अप कर देते हैं नेचर के सामने, है ना। तो ये आपका बहुत ब्रॉड रेंज में नहीं पाए जा रहे होते। और कुछ होते हैं आपके पार्शियल रेगुलेटर। पार्शियल रेगुलेटर क्या, जैसे एक छिपकली की कहानी सुनो। एक छिपकली है, है ना, अब उसको लग रही है ठंड, है ना, और बहुत ठंडा तापमान है।
अब ठंडा तापमान है तो भैया यहां पर तापमान थोड़ा ठंडा हुआ तो ये बोला कि कोई बात नहीं यार, हमारी बॉडी भी थोड़ी ठंडी हो लेगी। यहां तापमान और ठंडा हुआ, बोलता है नहीं यार हमारी बॉडी और ठंडी हो लेगी, कोई दिक्कत थोड़ी है, है ना। यहां और ठंडा हुआ, इस पॉइंट पे आके बोला भाई अब अगर बॉडी और ठंडी हुई तो मेरी तो जान ही निकल जाएगी, चलो भागो सन की तरफ, भागो सन की तरफ, भागो सन की तरफ, अब अपनी बॉडी के टेम्परेचर को इससे ज्यादा चेंज नहीं होने देना। तो ये क्या है, पार्शियल रेगुलेटर्स हैं, यानी पहले बिहेव करते हैं कन्फॉर्मर की तरह कि चलो आलस में टूटे हुए हैं ये कि हाँ भाई चलो कोई बात नहीं, कोई बात नहीं, बॉडी का टेम्परेचर बढ़ रहा है या घट रहा है तो कोई बात नहीं, है ना, झेल लिया जाएगा। जब मौत दिख जाती है ना सामने, उस पॉइंट पे से क्या करते हैं, रेगुलेटर्स की तरह काम करना स्टार्ट करते हैं। समझ लो गर्मी हो रही है तो बहुत ज्यादा गर्मी, बहुत ज्यादा गर्मी, बहुत ज्यादा गर्मी, तो ये डेजर्ट लिजार्ड क्या करती है, बहुत ज्यादा गर्मी है तो एक पॉइंट तक तो अपनी जगह पर बैठी रहती है, उसके बाद जाकर क्या ढूंढती है, छांव ढूंढती है, राइट। तो ये क्या करती है, आपका बिहेवियरल एक्सप्रेशन दिखा रही होती है लिजर्ड। अगर बहुत ज्यादा ठंडी है तो सन बास्किंग कर लेगी, सूरज के पास जाकर के लेट जाएगी, और अगर बहुत ज्यादा ठंडी है तो शेडो को ढूंढेगी और शेडो साइटिंग करेगी, शेडो के पास चली जाएगी, है ना, छांव में चली जाएगी। तो इस हिसाब से हम कई सारे इवेंट्स देख सकते हैं। इसके अलावा भी काफी चीजें होती हैं, जैसे माइग्रेशन। भाई समझ लीजिए गर्मी का टाइम है और आपको काफी गर्मी लग रही है, आप रहते हैं दिल्ली में, तो आप दोस्तों के साथ एक ट्रिप मार आते हैं, कहाँ की, शिमला की, है ना, मसूरी, मसूरी की, मनाली की, है ना, कहीं चले गए, माउंट आबू चले गए घूमने, जहां भी आपका मन करता है वहां चले गए कि हाँ यार इससे कम गर्मी हो बाकी सब चलेगा, कोई दिक्कत नहीं है। सिमिलरली आपके साइबेरियन क्रेन्स हजारों किलोमीटर उड़ के आते हैं हर साल। वहां पर बहुत ज्यादा जब ठंडी पड़ रही होती है तो साइबेरियन क्रेन्स भरतपुर राजस्थान में, कियोलाडो नेशनल पार्क में हर साल उड़ करके आ जाते हैं। इसे हम कहते हैं माइग्रेशन। माइग्रेट कर गए हैं एक जगह से दूसरी जगह। ये ऑर्गेनिज्म जो है अपने आप को सस्पेंड भी कर लेते हैं, यानी अपनी ग्रोथ रोक लेते हैं। कई ऑर्गेनिज्म ऐसे हैं जो सर्दी में बढ़िया ग्रो करते हैं, इनको गर्मी पसंद नहीं है तो ये गर्मियों में सो जाते हैं, है ना। तो एस्टिवेशन कहा जाता है इसको। एस्टिवेशन मतलब समर स्लीप। जैसे काफी जानवर आपने देखे होंगे गड्ढा खोद के उसके अंदर ठंडी मिट्टी में आराम से पड़े रहते हैं, अपना पूरा गर्मी का सीजन वहीं पे निकाल देते हैं। और कई ऐसे हैं जो गर्मियों में एक्टिव होते हैं, सर्दियों में सो जाते हैं, तो ये हाइबरनेशन करते हैं, दैट इज विंटर स्लीप। और कुछ आपकी वाटर बॉडीज हैं जहां पर जू प्लैंकटन जो है, जो फाइटोप्लैंक्टन को छोटे छोटे प्लांट लाइक जो स्ट्रक्चर है जो खाना बना रहे होते हैं, जैसे साइनोबैक्टीरिया, माइक्रो एल्गी, इनको खाने वाले जो जू प्लैंकटन है ये एक अलग से स्टेट में चले जाते हैं जिसको डायापॉज कहा जाता है।
इसको डायापॉज कहा जाता है, यानी अब ये और ज्यादा डेवलप नहीं करेंगे, कुछ टाइम तक ये अंडरग्राउंड हो जाएंगे, आराम से मस्त बैठे रहेंगे, इनएक्टिव बैठे रहेंगे। जब फेवरेबल कंडीशन आएगी तो ये ग्रो करेंगे। सेम केस आप बैक्टीरिया में भी देखते हो, अनफेवरेबल कंडीशन में स्पोर्स बनते हैं। फंगस में भी देखते हो आप, अनफेवरेबल कंडीशन में स्पोर्स बनते हैं। तो वो फेवरेबल कंडीशंस आते ही जर्मिनेट कर जाते हैं। सीड भी है जिसमें डोरमेंसी हो जाती है, तो आपकी जब फेवरेबल कंडीशन आती है तो सीड भी आपका क्या करता है, वापस सही टाइम का इंतजार करता है और जर्मिनेट कर लेता है। तो काफी सारे ऐसे हम लोगों ने ऑर्गेनिजम्स पढ़े जो कि अलग-अलग रिस्पॉन्सेस दिखाते हैं। अब एक रूल आता है एलन रूल। एलन रूल क्या कहता है? एलन रूल ये कहता है कि पोलर एनिमल्स की एक्सट्रीमिटीज जो होती हैं, जो बाहर स्ट्रक्चर होते हैं ना, नाक कान, ये सब छोटे-छोटे होते हैं, क्योंकि ना हीट लॉस बचाना है, राइट। अगर आपके कान नाक बहुत बड़े-बड़े हुए हैं ना, लंबे-लंबे हुए, सरफेस एरिया ज्यादा हुआ तो हीट ज्यादा लॉस होगी, हीट ज्यादा लॉस होगी तो आपको और एनर्जी जनरेट करनी पड़ेगी, और ठंड में इतनी एनर्जी जनरेट करना आसान काम नहीं है। इसलिए अगर आप देखोगे तो पोलर बियर होता बहुत बड़ा है लेकिन कान बहुत छोटे से मिलेंगे। तो पोलर एनिमल्स में जो भी आपके पोलर एनिमल्स हैं उनकी एक्सट्रीमिटीज, कान वगैरह बहुत आपके छोटे मिलते हैं, इसे एलन रूल कहा जाता है। अब देखिए अडेप्टेशंस अलग-अलग ऑर्गेनिजम्स में कैसी होती हैं। भाई समझ लीजिए आपके आसपास की स्थितियां, परिस्थितियां बदल रही हैं, लेकिन आपको तो सर्वाइव करना है, आपको तो जिंदा रहना ही है, तो आप क्या करोगे? इसके लिए अलग-अलग एनिमल्स और प्लांट ने अलग-अलग जुगाड़ निकाले हैं, उनके बारे में पढ़ाई करते हैं। तो यहां पर अगर आप देखेंगे डेजर्ट में रहना आसान काम तो नहीं है क्योंकि पानी कम है, तो प्लांट और एनिमल यहां पे अलग-अलग आपके जुगाड़ निकाल के बैठे होते हैं। जैसे प्लांट जो है इसमें थिक क्यूटिकल है, अब ये वैक्सी लेयर है क्यूटिकल की, तो पानी को उड़ने नहीं देगी, तो पानी कंजर्व हो रहा है, जो कि डेजर्ट में रहने के लिए अच्छी चीज है। संकन स्टोमेटा, स्टोमेटा अगर सरफेस पे होते हैं तो ज्यादा पानी उड़ाते हैं, ज्यादा ट्रांसपीरेशन होता है, ये संकन है तो डेजर्ट में अच्छी बात है, पानी बचा रहे होंगे। कैम पाथवे, भैया जितना भी आपको काम करना है, CO2 अंदर लेनी है, आप रात में ले लीजिए, दिन में स्टोमेटा खोलेंगे ही नहीं तो पानी उड़ेगा कैसे, तो कैम पाथवे है, ये भी डेजर्ट के लिए एक अच्छी अडेप्टेशन है। और स्पाइंस इन कैक्टस, भैया आपका डिफेंस में भी काम आता है, स्पाइंस या थॉर्न्स बन रहे होते हैं, और आपका यहां पर लीफ जो है ये आपकी किसमें कन्वर्ट हो जाती है, स्पाइंस में कन्वर्ट हो जाती हैं। तो लीफ आपकी बची ही नहीं, स्टेम आपकी एक्सपेंड करके फोटोसिंथेसिस कर रही होती है, लीफ आपकी स्पाइंस में कन्वर्ट हो गई तो डिफेंस भी हो रहा है, और लीफ पतली पतली हो गई तो वाटर लॉस भी खत्म। एनिमल्स में अगर आप कंगारू रैट को देखोगे तो इसकी जो है दो बहुत खास बातें हैं। पहला, इसका हाईली कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन, आपका जितना कॉन्सेंट्रेटेड यूरिन है उससे 10 गुना ज्यादा आपका कंगारू रैट का कॉन्सेंट्रेटेड होता है यूरिन, यानी ये अपने वाटर को पहले ही एब्जॉर्ब करता है, एकदम तेजाब जैसा पेशाब निकाल रहा होता है।
क्योंकि उसमें वाटर है ही नहीं, तो उसकी कंसंट्रेशन बहुत हाई है, एक्सट्रीमली हाई सॉल्ट कंसंट्रेशन वहां पर है, आयंस ही आयंस है, आपका पानी इसने वापस खींच लिया है तो वाटर का लॉस नहीं करता। दूसरा इंपॉर्टेंट चीज, यहां पर बीटा ऑक्सीडेशन ऑफ फैट हो रहा होता है, तो ये आपका क्या बनाता है, इस रिएक्शन से पानी शरीर में ही बनता है, तो उसी पानी को यूज करता है, यानी पानी पीने की बहुत ज्यादा जरूरत नहीं है, काफी लंबे टाइम तक बिना पानी के सर्वाइव कर सकता है। डेजर्ट में और क्या ही चाहिए। और डेजर्ट में चलने के लिए आपके कैमल भैया के पास क्या है, पैडेड फीट है। अगर आप कभी ऊंट के पैर देखेंगे है ना, तो आपको पता लगेगा कि इसे आपकी रेगिस्तान की जहाज क्यों कहा जाता है। पैडेड फीट है जिससे कि पैर आपके जले ना गर्म मिट्टी में और आराम से भाग पाए, बहुत अच्छा खासा इनको एरिया मिला होता है, तो पैडेड फीट है। अदर एडेप्टेशन देखिए, अगर आप हायर एल्टीट्यूड पे जाएंगे, अगर आप जमीन से पहाड़ की चोटी की तरफ जाएंगे तो आपको वहां ऐसे लोग मिलेंगे जिनकी ब्लड में आरबीसी ज्यादा है, है ना, क्योंकि उनको हायर एल्टीट्यूड पे आदत पड़ जाती है रहने की। कैसे? क्योंकि हायर एल्टीट्यूड पे अब ऑक्सीजन का एटमॉस्फेरिक प्रेशर तो कम है, ऑक्सीजन कम है, तो आपको ज्यादा आरबीसी चाहिए जिससे कि आप ज्यादा ऑक्सीजन बॉडी में ट्रांसपोर्ट कर सको, ज्यादा आप सांस ले रहे होंगे जिससे कि ज्यादा ऑक्सीजन आपको मिल सके, है ना। और आपका स्वेटिंग एंड शिवरिंग है, भाई जब आपको गर्मी लगती है तो आप स्वेट करते हो, पसीना आता है, क्योंकि इवेपोरेशन कॉजेज कूलिंग, तो आपको ठंडक मिलती है। ये पसीना जब शरीर पे से इवेपोरेट होता है तो हीट लेके उठता है, और जब आपको ठंड लगती है तो आपके रोंगटे खड़े हो जाते हैं, आप कांपने लग जाते हो। It is a kind of exercise जो आपकी बॉडी में हीट जनरेट करती है, जिससे कि आपको सर्दी लगना थोड़ा कम हो जाए। ये बहुत इंपॉर्टेंट अडेप्टेशन है। अब मेरे दोस्त ये बात हो गई ऑर्गेनिजम्स की, अब हम आ जाते हैं पॉपुलेशन पे। अब पॉपुलेशन की डेफिनेशन तो हमें पता है भाई, पॉपुलेशन ecology में ही हमने देख लिया था, ऐसे ऑर्गेनिज्म जो सेम स्पीसीज के हैं, एक पर्टिकुलर एरिया में रह रहे हैं और आपस में ब्रीड कर रहे हैं, इसको हम लोग पॉपुलेशन कहते हैं। ये सेम पॉपुलेशन देख के ही हम लोग यहां तक आए हैं, है ना। इस पॉपुलेशन के कुछ एट्रीब्यूट्स यानी कुछ गुण होते हैं जो इंडिविजुअल ऑर्गेनिजम्स में नहीं होते। अब मेरा जीवन हुआ है तो I have taken birth, birth rate जैसा कुछ नहीं है मेरे में, या तो हम पैदा हुए हैं या मर जाएंगे, है ना। बर्थ है, डेथ है, बर्थ रेट और डेथ रेट नहीं है। अगर आप गांव के पर्सपेक्टिव में देखो, एक गांव है जहां आप रहते हो, जहां एक हजार लोग रहते हैं, वहां एक नया बच्चा पैदा हुआ तो बर्थ रेट भी आप कैलकुलेट कर सकते हो कि हजार बच्चे थे गांव में, इस साल एक और बच्चा पैदा हुआ, तो आप बर्थ रेट की बात कर रहे हो, बर्थ तो हुई है लेकिन वो इंडिविजुअल की प्रॉपर्टी है। और अगर आप देखेंगे बर्थ रेट तो आप उसको बाकी इनिशियल पॉपुलेशन के कंपैरिजन में भी काउंट कर सकते हैं। सिमिलरली डेथ रेट, ये गांव है जहां पर हजार लोग थे और एक की किसी की डेथ हो गई है, तो आपका डेथ रेट भी आप काउंट कर सकते हो। तो बर्थ रेट और डेथ रेट यहां पर नापा जा सकता है। सेक्स रेशियो यहां पर नापा जा सकता है। एक गांव है जहां पर आपके हजार लोग हैं, तो उनमें से 500 आपकी फीमेल है, 500 मेल है, तो आप क्या कह सकते हो, सेक्स रेशियो क्या है, 50-50 है।
है ना। और यहां पर नापा जा सकता है एज रेशियो, जिसके लिए आप बनाते हैं एज पिरामिड। इसके लिए आप बनाते हैं एज पिरामिड कि किसी पर्टिकुलर इलाके की पॉपुलेशन आगे आने वाले वक्त में बढ़ेगी या घटेगी या स्टेगनेंट रहेगी, इसको आप यहां से समझ सकते हैं। देखिए, प्री रिप्रोडक्टिव मतलब ऐसे लोग जो रिप्रोडक्शन नहीं कर रहे, यानी बालक। रिप्रोडक्टिव मतलब रिप्रोडक्टिव एज में आ चुके हैं, और पोस्ट रिप्रोडक्टिव जिन्होंने अपने बच्चे पैदा कर लिए हैं, अब ये और बच्चे पैदा नहीं करेंगे। अब आप हमेशा देखिएगा जिस जगह पर प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव ज्यादा है, ये आपके आगे चल के पॉपुलेशन बढ़ा रहे होंगे। समझिए, लेट्स से एक देश है, उसकी पॉपुलेशन है 60 करोड़, 60 करोड़ है, 10 करोड़ है बूढ़े लोग, वृद्ध जो कि कर चुके हैं रिप्रोडक्शन, 20 करोड़ है आपके रिप्रोडक्टिव जो अभी रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, और 30 करोड़ है प्री रिप्रोडक्टिव। तो आपको क्या लगता है अगले 10 साल बाद क्या होगा? 30 करोड़ जो प्री रिप्रोडक्टिव है इनमें से अधिकतर रिप्रोडक्टिव हो जाएंगे, है ना, और रिप्रोडक्टिव जो 20 करोड़ है बूढ़े हो जाएंगे। तो प्री रिप्रोडक्टिव जो है, जो रिप्रोडक्टिव बनेंगे, इनका नंबर तो ज्यादा है ना, तो आज 20 करोड़ लोग ही रिप्रोडक्शन कर रहे हैं, आगे 30 करोड़ लोग रिप्रोडक्शन करेंगे, पॉपुलेशन एक्सपेंड हो जाएगी। अगर कोई ऐसा देश है जहां प्री रिप्रोडक्टिव और रिप्रोडक्टिव बराबर है, 20-20 करोड़ है, तो आज भी 20 करोड़ लोग रिप्रोड्यूस कर रहे हैं, आगे भी 20 करोड़ लोग ही आपका इसको रिप्लेस कर रहे होंगे, तो आपका एकदम स्टेगनेंट चलेगी पॉपुलेशन, स्टेबलाइज पॉपुलेशन है। और कहीं पर अगर आपके 20 करोड़ लोग आज रिप्रोड्यूस कर रहे हैं और प्री रिप्रोडक्टिव छोटे बच्चे उस देश में सिर्फ 10 करोड़ ही हैं, तो ये जब बूढ़े होंगे तो सिर्फ 10 करोड़ लोग रिप्रोड्यूस कर रहे होंगे, रिप्रोडक्शन करने वाले लोगों की संख्या घटेगी, यानी पॉपुलेशन डिक्लाइन आ जाएगा। तो ये एक्सपेंडिंग है पॉपुलेशन, यहां पर बढ़ेगी, क्यों? क्योंकि प्री रिप्रोडक्टिव देखो सबसे ज्यादा है, यहां पे स्टेबल है, क्यों? क्योंकि जितने लोग आज रिप्रोड्यूस कर रहे हैं उतने ही कल रिप्रोड्यूस करेंगे, प्री रिप्रोडक्टिव रिप्रोडक्टिव बराबर। और ये डिक्लाइनिंग है क्योंकि जितने आज रिप्रोड्यूस कर रहे हैं उससे कम ही कल रिप्रोड्यूस कर रहे होंगे, तो पॉपुलेशन घटेगी, डिक्लाइनिंग है। इसे एज पिरामिड कहा जाता है क्योंकि आपने एज वाइज बांटा है, और इस एज वाइज पिरामिड में आप मेल फीमेल को बाइफर्केट नहीं करते। अगर कोई लड़का है जिसकी एज 25 साल है और कोई लड़की है जिसकी एज 25 साल है, तो दोनों को ही रिप्रोडक्टिव में रखोगे, यहाँ मेल फीमेल का कोई बाइफर्केशन नहीं है, इकलौता क्राइटेरिया है एज, है ना। तो आप अलग अलग जगह की पॉपुलेशन भी नाप सकते हो, पॉपुलेशन डेंसिटी या एन इसको बोला जाता है, है ना। तो it can be very large. जैसे आप एक पॉन्ड की बात करें, एक तालाब की बात करें, तो वहां जो क्लेमाइडोमोनास है यूनिसेलुलर, वो करोड़ों की संख्या में पाए जा सकते हैं, वो भी एक पॉपुलेशन है। अपने देश में ह्यूमन बींग्स करोड़ों की संख्या में पाए जाते हैं, ये भी एक पॉपुलेशन है। अब साइबेरिया से जो साइबेरियन क्रेन्स उड़ के आ रही हैं भरतपुर में कियोलाडो नेशनल पार्क में, उनका नंबर 20, 25, 30 होता है, वो एक बहुत छोटी पॉपुलेशन है, तो नंबर आपका लार्ज या स्मॉल हो सकता है। ये जो नंबर है, है ना, आप कहीं पॉपुलेशन डेंसिटी सिर्फ नंबर के बेस पे नापो ये भी जरूरी नहीं है। समझ लीजिए एक मैदान है, उस मैदान में हजारों घासें हैं, बिल्कुल है, और एक सेंटर पे बरगद का पेड़ खड़ा है, बनियान ट्री खड़ा है। क्या उस बनियान ट्री का मास उन सारी हजारों घासों से भी हजार गुना ज्यादा होगा? बिल्कुल होगा। तो यहां पर क्या आप नंबर एक सही क्राइटेरिया मानोगे? यार बनियान का ट्री तो एक ही है, घासें देखो हजार हैं। यहां पर बायोमास को आप एक क्रेडिबल क्राइटेरिया मानोगे। तो पॉपुलेशन डेंसिटी नापने के अलग अलग तरीके भी हैं, जो ज्यादा क्रेडिबल आपको लगता है आप उसको ऑप्ट कर सकते हैं। एंड ये जो पॉपुलेशन डेंसिटी है कई बार इनडायरेक्टली काउंट करनी पड़ती है। जैसे आप एक जंगल में गए और आपको कहा कि जाओ भैया शेर की पीठों पे ठप्पा लगा के आओ और शेरों की जनगणना करके आओ, तो आपको शेरों को एक्चुअल में गिनने की जरूरत नहीं है। आप तालाब या नदियां किनारे जाइए और फ्रेश फ्रेश कितने पगमार्क्स हैं और कितनी नई नई ताजी ताजी पोटियां पड़ी हैं ये जाके देखिए, आपको आइडिया लग जाएगा कि कितने शेर यहाँ पर पानी पीने आए थे उनके पैरों के निशान से, और कितनी यहाँ पर आपके फीकल पैलेट्स हैं जिनसे आपको एक आइडिया लगेगा कि कितना रफ एस्टिमेट हो सकता है आपका यहाँ पर शेरों का। ऐसे काउंटिंग होती है। आपको एक तालाब में कोई पूछे कितनी मछलियां हैं तो पूरे तालाब को छानने की जरूरत नहीं है, पांच परसेंट तालाब आप देख लीजिए कंसिडरेशन के लिए, उसमें आपको हजार मछलियां मिली, पांच परसेंट में हजार मछलियां तो ट्वेंटी से मल्टीप्लाई कर दीजिए हंड्रेड परसेंट के लिए, तो आपकी बीस हजार मछलियां हो गई। इनडायरेक्ट मेथड, आपका दिमाग भी यहां पर बचा रहेगा और आप थोड़ा रफ रफ आइडिया भी लगा पाएंगे। अब पॉपुलेशन ग्रोथ अगर आप देखें तो ये किस पे डिपेंड करती है, कितने बच्चे पैदा हुए यानी बर्थ, कितने लोगों की डेथ हुई यानी डेथ, कितने लोग किसी जगह आ रहे हैं, आई का मतलब इमिग्रेशन, आई इनकमिंग है ना, कितने लोग आ रहे हैं किसी इलाके में तो ये पॉपुलेशन बढ़ाएंगे, और कितने लोग जा रहे हैं, ई माइग्रेशन यानी एग्जिट, ई फॉर एग्जिट। तो ये जो डेथ और एग्जिट है ये पॉपुलेशन घटाते हैं, और बर्थ और इमिग्रेशन जो है ये पॉपुलेशन बढ़ाते हैं। तो आपका अगर बर्थ या इमिग्रेशन ज्यादा हो रहा है तो पॉपुलेशन एक्सपेंड करेगी, बढ़ेगी, ग्रो करेगी, और अगर डेथ या ई माइग्रेशन ज्यादा हो रहा है तो पॉपुलेशन आपकी घट रही होगी। तो ये दोनों आपके नेगेटिव फैक्टर्स हैं, ये दोनों आपके पॉजिटिव फैक्टर्स हैं। ठीक है, अगर आप देखें कोई ऐसी जगह है, कोई नई जगह है, तो वहां पर कोई एकदम ही नया टापू है, वहां पर इमिग्रेशन एक ज्यादा इंपॉर्टेंट इवेंट होता है। अब भारत है, एक बहुत बड़ा देश है और बहुत स्टेबल देश है, यहां पर डेढ़ सौ करोड़ की पॉपुलेशन है। अगर कहीं से एक लाख लोग घूमने के लिए भारत आ गए तो यहाँ की पॉपुलेशन पर बहुत ड्रास्टिक इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, या एक लाख लोग अगर कहीं बाहर चले गए तो बहुत ज्यादा ड्रास्टिक इंपैक्ट नहीं पड़ेगा, क्योंकि पॉपुलेशन आपकी एक तरीके से आपकी you know एक रेगुलर पेस पे बढ़ रही है, है ना। तो पेस हम लोग कैलकुलेट कर चुके हैं। लेकिन समझ लीजिए कोई ऐसा देश है जहां पर बिल्कुल ही कम लोग रहते हैं, एक टापू है जिसपे बीस लोग रहते हैं और उस पे दो सौ लोग जाकर के रहने लग गए, कहीं से आपके इमाइग्रेट हुए और वहां पे जाके रहने लग गए, तो वहां की पॉपुलेशन अचानक से 10 गुना बढ़ गई ना भाई। पहले 20 लोग थे, अब 200 लोग हो गए, है ना। तो वहां की पॉपुलेशन 10 गुना बढ़ गई। तो वहां पे मेजर कॉज क्या है पॉपुलेशन इंक्रीज का? इमिग्रेशन, ना कि बर्थ रेट। एक टाइम बाद जब वहां पर भी पॉपुलेशन आपकी ग्रेजुअली बढ़ने लग जाएगी तो बर्थ रेट, डेथ रेट ज्यादा अच्छे तरीके से कंट्रोल करने लगेंगे पॉपुलेशन को। पहले अगर आप देखें तो immigration is the major factor in a newly formed area, newly formed area, है ना। चलिए यहां पर देखिए ग्रोथ मॉडल, दो आपके ग्रोथ मॉडल हैं। एक है आपका J curve, J curve growth model. J curve growth model क्या कहता है? एक्सपोनेंशियल ग्रोथ, थोड़ी सी ग्रोथ करते जाओ फिर ग्रोथ करते ही जाओ भाई जीवन में आगे, एकदम सब कुछ अनलिमिटेड आपको दिया, अनलिमिटेड आपको फूड दिया, अनलिमिटेड आपको स्पेस दिया, जितना आपको रिप्रोड्यूस करना है उतना करो, अपने मैक्सिमम आर को आप एनालाइज कर लो। आर क्या है? Intrinsic rate of natural increase. Nature ने आपको जितनी ताकत दी है, इंट्रिंसिक रेट आपके अंदर जो रेट है, इंट्रिंसिकली आपके अंदर जो रेट है नेचुरली इंक्रीज करने का, उसको आप अनलॉक कर दो, अपने फुल पोटेंशियल को अनलॉक कर दो। यानी समझ लीजिए आपको कोई ऐसा बोले ये लो भाई खाना है, ये लो आपका भाई स्पेस, और आपको सिर्फ और सिर्फ बच्चे पैदा करने हैं, जितने बच्चे पैदा कर सकते हो उतने बच्चे पैदा करो, तो you will make hundreds of babies. In fact एक हाथी जो कि एक स्लो ब्रीडर है, अगर उसको भी यह मौका दिया जाए तो वो पूरे अर्थ को भर देगा, इतने ज्यादा बच्चे पैदा कर सकता है despite of being a slow breeder. जो आपका बैक्टीरिया है जो कि एक बहुत फास्ट ब्रीडर है, हर 20 मिनट में अपने नंबर को डबल कर लेता है, अगर उसको आप अनलिमिटेड स्पेस और फूड दोगे, सारी की सारी चीजें अनलिमिटेड दोगे, तो वो भी अपने नंबर को बढ़ा लेगा। लेकिन क्या ये ग्राफ सही है? क्या ऐसा होता है नेचर में? नहीं भाई, अनलिमिटेड फूड और स्पेस आपको कोई क्यों ही देगा। एक कमरा है, इस कमरे में 10 लोग ही खड़े हो सकते हैं, तो 11वां जना कैसे आएगा? तो एरिया की अवेलेबिलिटी लिमिटेड है ना, खाने की चीजें भी घर में लिमिटेड है, तो आपको कोई ऐसा नहीं कहेगा कि सिर्फ खाओ पियो रिप्रोड्यूस करो, ये लो सारा का सारा एरिया, ऐसा नहीं होता। तो this curve is not logical, है ना। एक टाइम के बाद आपका एरिया भी लिमिटेड होने लग जाता है, एक टाइम के बाद आपके इनहिबिटर्स भी जमा होने लग जाते हैं, तो आपके ग्रोथ को रोक देते हैं वो, तो ये एक्सपोनेंशियल ग्रोथ कर्व ज्यादा नहीं चलता। लेकिन अगर आप लॉजिकल ग्रोथ कर्व को देखें तो लॉजिकल ग्रोथ कर्व में पहले आपकी ग्रोथ थोड़ी स्लो होती है, फिर बढ़ती है और उसके बाद दोबारा से आपकी स्टेगनेंट हो जाती है इस पॉइंट पर। इस पॉइंट को हम क्या कह रहे हैं? कैरिंग कैपेसिटी। कैरिंग कैपेसिटी मतलब मैंने कहा इस कमरे में 10 लोग रह सकते हैं, तो 10 क्या है? इस कमरे की कैरिंग कैपेसिटी है। ये कमरा जो है 10 लोगों को ही कैरी कर सकता है। 11वां अगर कोई आएगा तो या तो हम 10 में से किसी एक को हटना पड़ेगा, या उस 11वें को ही हम अंदर नहीं घुसने देंगे, उसी को बाहर धक्का मार देंगे। लेकिन एक मैक्सिमम नंबर को हम लोग ब्रीच नहीं कर सकते, इसके ऊपर हम नहीं जा सकते, नेचर अलाउ ही नहीं करता। तो नेचर ने चेक लगा रखा है, एक पॉपुलेशन चेक लगा रखा है, भाई मेरे पास जंगल में इतनी रिसोर्सेज है, इससे ज्यादा ऑर्गेनिजम्स नहीं आएंगे, इससे ज्यादा ऑर्गेनिजम्स आएंगे तो मार काट मच जाएगी, बचेंगे उतने जितने मेरी कैरिंग कैपेसिटी है।
राइट। तो ये आपका लॉजिकल है, इसलिए इसे लॉजिस्टिक कर्व कहा जाता है। वर्हल्स्ट पर लॉजिस्टिक ग्रोथ कर्व इसको प्यार से बोला जाता है मेरे दोस्त, है ना। यहां पर क्या है आपकी आर वैल्यू अलग अलग चीजों की देखिए, 0.015 है आपकी आर वैल्यू नॉर्वे रैट के लिए, 0.12 है आपकी फ्लोर बीटल के लिए जो बहुत ज्यादा है, 0.12 यानी अगर आप देखें तो अगर आप इसको रेशियो को परसेंटेज में कन्वर्ट करें तो क्या हो जाता है आपका लगभग 12% हो जाता है, यानी हर साल आपको 12% पॉपुलेशन ग्रोथ देखने को मिल रही है, विच इज इमेंस, बहुत ज्यादा है ये। आप ह्यूमन की ही देखिए, इन 1981 हमारी जो पॉपुलेशन ग्रोथ थी, है ना, आर वैल्यू जो थी, रिप्रोडक्टिव वैल्यू जो थी, ये 0.02 थी, है ना, यानी आपका 2% के आसपास ग्रोथ। और तब भी 1981 से लेके अभी तक आप अपनी पॉपुलेशन को देख सकते हैं। अब ये ग्रोथ रेट और बढ़ चुका है, लगभग 34 साल में हमारी पॉपुलेशन डबल हो सकती है। तो 34 साल इज आर डबलिंग टाइम, यानी उतने टाइम में हमारी पॉपुलेशन एकदम डबल हो सकती है। अगर आज 150 करोड़ है तो 300 करोड़ होने के लिए हमें और भी कम टाइम चाहिए, बल्कि अभी थोड़ा आपको आप मान सकते हैं कि 28-30 साल में हमारी पॉपुलेशन डबल हो सकती है, राइट। तो ये दिखने में नंबर छोटे-छोटे हैं क्योंकि रेशियोज हैं, इनको जब आप कन्वर्ट करेंगे परसेंटेज में तो it will become a good number, it will become a big number. यहां पर देखिए अलग-अलग अब पॉपुलेशन के मेंबर्स आपस में इंटरेक्ट करते रहते हैं, this is called as population interaction, ठीक है। क्यों इंटरेक्ट करते हैं? क्योंकि दुनिया में कोई भी ऑर्गेनिज्म अकेला नहीं रह सकता। सर प्लांट तो खाना बनाता है, क्या प्लांट अकेला रह सकता है? वो भी नहीं रह सकता। क्या प्लांट खुद नाइट्रोजन को फिक्स कर सकता है? नहीं, उसको भी बैक्टीरिया की जरूरत है। यानी कोई भी अकेला नहीं है, किसी के साथ कोई ना कोई ऑर्गेनिज्म तो कनेक्टेड है ही, है ना। तो इनमें अलग-अलग टाइप के इंटरेक्शन हो सकती है। जैसे म्यूचुअलिज्म, म्यूचुअलिज्म क्या है भैया? दोनों का फायदा है, म्यूचुअल आपकी यहां पर रिलेशनशिप है, स्पीसीज ए और स्पीसीज बी आपस में इंटरेक्ट कर रही हैं, दोनों का एक दूसरे से फायदा है। जैसे कि आप लाइकन की बात करते हैं, है ना, फंगस ने एल्गी को क्या दे दिया? आपका सरफेस एरिया बढ़ा करके दे दिया, और एल्गी ने बदले में फंगस को क्या दे दिया? खाना दे दिया। ये लाइकन है, दोनों की दोस्ती पक्की। माइकोराइजा, माइको मतलब फंगस, राइजा मतलब रूट ऑफ हायर प्लांट, तो पाइनस की रूट ये बना रही थी माइकोराइजल एसोसिएशन। आपका फंगस ने हाई सरफेस एरिया प्रोवाइड किया आपके पाइनस की रूट को, और पाइनस की रूट जो कि एक प्लांट की रूट है वो खाना दे देगी फंगस को, दोनों का भला हो गया। पॉलिनेशन फॉर रिवॉर्ड, आपके अलग-अलग इंसेक्ट, अलग-अलग एनिमल्स पॉलिनेशन करते हैं, प्लांट का पॉलन ट्रांसफर कर देते हैं, है ना, आपका मेल से फीमेल तक पॉलन पहुंचा देते हैं। बदले में उन्हें क्या मिलता है? किसी को पीने के लिए फ्रूटी यानी नेक्टर मिलता है, किसी को खाने के लिए पॉलन जो कि बहुत न्यूट्रिशियस होता है वो मिलता है, है ना, किसी को अपने अंडे देने की जगह मिल जाती है, ओविपोजिशन की जगह मिल जाती है।
तो अलग अलग रिवॉर्ड्स के लिए आपका पॉलिनेशन यहां करते हैं, तो दोनों का फायदा हो जाता है। एक स्पेशल एग्जांपल है यहां पर सेक्सुअल डिसीट का बाय ओफाइरिस, जिसे मेडिटेरेनियन ऑर्किड भी कहा जाता है। तो ये बी के साथ एक धोखाधड़ी करती है। ये दुनिया की सबसे छोटी लव स्टोरी है। यहां पर क्या होता है, ये जो मेडिटेरेनियन ऑर्किड है, इस ऑर्किड का जो फूल है इसका एक पेटल फीमेल बी जैसा दिखता है। तो मेल बी आएगा और मेल बी इस फीमेल बी के साथ छेड़खानी करने की कोशिश करेगा, सूडो कॉपुलेशन करने की कोशिश करेगा, क्योंकि असली बी तो है नहीं, इसलिए हम सूडो कॉपुलेशन टर्म का इस्तेमाल कर रहे हैं, फेक कॉपुलेशन करने की कोशिश करेगा। और इस दौरान ओफाइरिस जो है ये अपने पॉलन्स झाड़ देगा मेल बी के ऊपर कि हाँ भाई चलो अब इनको ट्रांसफर करके आना। यानी इन्होंने बी को बेवकूफ बना दिया है, एक फॉल्स सेक्सुअल प्लेजर देके अपना काम करा लिया, अपने पॉलन्स को ट्रांसफर करा लिया। अब किसी और फीमेल प्लांट पे ये बी जब जाएगी तो वहां पर क्या कर लेगा, ये अपने पॉलन को वहां पे झाड़ देगा एंड अल्टीमेटली पॉलन का ट्रांसफर हो जाएगा। This is called as sexual deceit, है ना, सेक्सुअल प्लेजर के नाम पे यहां पर धोखा हो गया। अब यहां पर सबसे जरूरी बात क्या है, यहां पर सबसे जरूरी बात है को इवोल्यूशन। अगर बी टाइम के साथ दिखने में अलग हो जाती है, थोड़ी चेंज हो जाती है, अपने स्ट्रक्चर को अपने पैटर्न को अलग करती है, तो ओफाइरिस को, इस ऑर्किड को भी अपने पेटल के पैटर्न को चेंज करना पड़ेगा, जिससे अभी भी उस बी के फीमेल की तरह ही नजर आए। अगर वो फीमेल की तरह नजर नहीं आएगा, अगर वो साथ साथ इवॉल्व नहीं करेगा पेटल, तो जाहिर सी बात है आपका खेल खत्म हो जाएगा। अब वो मेल बी को अट्रैक्ट नहीं कर पाएगा, तो इनमें पॉलिनेशन नहीं हो पाएगी, ये एक्सटिंक्ट हो जाएंगे अर्थ पे से। दिस इज म्यूचुअलिज्म, जहां पर दोनों का फायदा होता है। कंपटीशन, मुकाबला, यहां पर दोनों का घाटा होता है, क्योंकि दोनों एक दूसरे के साथ प्रतिस्पर्धा कर रहे होते हैं, तो एक दूसरे को थोड़ा सा नुकसान पहुंचाते हैं। तो कंपटीशन जो है यहां पर नुकसान होता है। ऐसा कहा जाता है कि कंपटीशन में सेम रिसोर्सेज के लिए एक जैसे ऑर्गेनिजम्स लड़ रहे होते हैं, पर यह बात गलत है। अगर आप देखें फ्लेमिंगो को, जो कि बर्ड है, और फिश को, तो ये आपके जू प्लैंकटन के लिए लड़ रहे होते हैं, दोनों जू प्लैंकटन खाते हैं। यानी अलग अलग दिखने वाले ऑर्गेनिज्म भी सेम रिसोर्स के लिए लड़ सकते हैं, अनरिलेटेड ऑर्गेनिजम्स भी सेम रिसोर्स के लिए लड़ सकते हैं। और आपका कई बार क्या होता है, फीडिंग एफिशिएंसी के बेसिस पे भी आपका कंपटीशन हो जाता है। जैसे आपका गैलेपेगोस आइलैंड पे अबिंगडन टॉर्टोइस थे, यानी कछुए थे अबिंगडन नाम के, ये धीरे धीरे चलते थे और घास खाते रहते थे। अचानक से किसी चरवाहे ने क्या की, वहां पर गोट आपकी इंट्रोड्यूस कर दी, और गोट बहुत तेजी से खाती है घास, तो इन गोट्स को देख देख के अबिंगडन टॉर्टोइस बहुत ही ज्यादा परेशान हो गए। अबंडेंट रिसोर्सेज थी, खूब घास थी, ऐसा नहीं था कि अबिंगडन टॉर्टोइस को घास नहीं मिलती, जितना वो खाना चाहता है उतनी घास मिल जाती, पर वो गोट को देख के ही जलते रहे, अरे यार ये तो सारी घास खा जाएगी, अरे यार ये तो बहुत तेज खा रही है, अरे यार देखो कितनी सारी गोट हो गई।
तो इसी चक्कर में उसने खुद को खाने पे ध्यान दिया ही नहीं, उसने पंचायत पे ही ध्यान दिया, और इसी चक्कर में आपके Abingdon tortoise within a decade अगले 10 सालों में, 8-10 सालों में गायब हो गए। इसलिए बहुत जरूरी है कि आप पहले ये देख लें कि रिसोर्सेज लिमिटेड हैं भी या नहीं। अगर लिमिटेड रिसोर्सेज होते हैं तभी कहते हैं हम लोग कंपटीशन है भाई, लेकिन यहां पर अनलिमिटेड रिसोर्सेज थी तब भी कंपटीशन हुआ और अबिंगडन टॉर्टोइज एक्सटिंक्ट हो गया, है ना। आपके कॉर्नेल साहब ने एक एक्सपेरिमेंट किया था जिसे कहते हैं कॉम्पिटिटिव रिलीज। भाई सिंपल सी बात है, आप और आपके पापा घर पे बैठे हुए हैं, आपके पापा ने कहा न्यूज देखूंगा, तो आपके पापा न्यूज चलाएंगे, दैट्स वेरी श्योर। लेकिन अगर पापा कुछ काम से बाहर गए हैं तो अब टीवी पे आपका राज है, अब आप जो देखना चाहते हैं आप वो देख सकते हैं, क्योंकि आपका कंपटीशन पापा जो है ये अभी थोड़ी देर बाहर चले गए हैं, रिलीज हो गया है कंपटीशन, अब आप अपनी मर्जी चला सकते हैं। तो कॉर्नेल साहब ने यहां पर बर्नेकल्स का इस्तेमाल किया। तो दो इन्होंने बर्नेकल्स लिए, एक सुपीरियर था जिसका नाम था बर्नेकल बेलेनस और एक इंफीरियर था जिसका नाम था बर्नेकल कैथेमेलिस। तो इन्होंने देखा कि जब सुपीरियर वाले को हटाया जाता है ना तो इंफीरियर वाला ज्यादा ग्रो करने लग जाता है, उसको लगता है ये इलाका अपना है भाई, बाप लोग हट चुके हैं। तो कॉर्नेल साहब ने कहा कि जब आप कंपटीशन को रिलीज करते हो तो जो सेकंड आपका कॉम्पिटिटर है, है ना, एक तो फर्स्ट आता है हर जगह पे, एक जो सेकंड आ रहा था वो फर्स्ट बनने की कोशिश करता है, जो कि नेचर का नियम है ही। Gause competitive exclusion principle, competitive exclusion यानी गॉज साहब ने क्या बोला, कंपटीशन को एक्सक्लूड कर दो, भगा ही दो इस दुनियादारी से, खत्म कर दो। यानी इन्होंने कहा अगर दो आपकी रिलेटेड स्पीसीज हैं और सेम रिसोर्सेज को सेम चीज के लिए मारामारी कर रही हैं तो यहां पर कंपटीशन होगा, सुपीरियर वाली स्पीसीज जीत जाएगी और इंफीरियर वाली स्पीसीज को इस धरती पे से भगा देगी, एक्सटिंक्ट करा देगी, उनको खाने ही नहीं देगी। पर ऐसा नहीं हुआ। अगर आप वार्बलर्स को देखें तो ये जो आपके वार्बलर्स थे, ये जो पक्षी थे, ये एक ही पेड़ पे रहते थे और इन्होंने क्या कर ली थी, रिसोर्स पार्टीशनिंग कर ली थी। यानी भाई मैं सुबह के टाइम पे खाना खाऊंगी और पत्ती खाऊंगी, मैं दोपहर के टाइम पे खाना खाऊंगी और फ्रूट खाऊंगी, मैं शाम के टाइम पे खाना खाऊंगी और सीड खाऊंगी, मैं स्टेम खाऊंगी, मैं नीचे पड़ी हुई डेब्रिस खाऊंगी। सारे के सारे जो पक्षी थे इन्होंने रिसोर्स पार्टीशनिंग कर ली कि मैं ये ये पर्टिकुलर पार्ट खाऊंगी प्लांट का और इस इस टाइम पे खाऊंगी, तो ये साथ रह सकते हैं, ऐसा कोई एक्सक्लूजन, ऐसा कोई एक्सटिंक्शन यहां पर नहीं होती। ठीक है, तो ये आपका कंपटीशन। प्रिडेशन अगर आप देखोगे, प्रिडेशन मतलब शिकारी और शिकार की रिलेशनशिप, तो शिकारी का तो मजा है भैया, उसको खाना मिल गया, और शिकार जो है भैया ये तो जान से ही मारा गया, तो ये तो नेगेटिव चलेगा ही। तो इस प्रिडेशन की खास बात क्या है, ये एनर्जी कंड्यूट की तरह काम करता है। यानी आपके हर्बीवोर्स के अंदर जो खाना आ रहा है वो कार्निवोर खाएंगे, जाहिर सी बात है। अब प्लांट जो खाना बना रहा है ऑटोट्रॉफ, वो आप खा रहे हो, तो एक ऑर्गेनिज्म दूसरे को खाता है, तो एनर्जी ट्रांसफर यहां पर हो रहा होता है। दूसरी इंपॉर्टेंट चीज है पॉपुलेशन चेक। भाई ये जो आपके प्रे हैं, ये जो आपके शिकार हैं, इनको शिकारी खाएगा तभी तो इनकी पॉपुलेशन कंट्रोल में रहेगी, अदरवाइज ये ओवरग्रो हो जाएंगे। अगर शेर नहीं है जंगल में तो खरगोश, हिरन ये बहुत ज्यादा बढ़ जाएंगे। तो इनको चेक करने के लिए, कैरिंग कैपेसिटी से ऊपर ना जाने देने के लिए आपका शेर यहां पर बैठा हुआ है। प्रूडेंट होते हैं आपके प्रीडेटर्स, यानी ऐसा नहीं है कि अपने आसपास प्रेजेंट हर चीज को खा जाएंगे। प्रूडेंट होते हैं, उनको भी ग्रो करने देते हैं, उनको भी रिप्रोड्यूस करने देते हैं। जब उनके बच्चे बढ़ जाते हैं तब जाकर के एक आधे को एक खा लेते हैं। प्रूडेंट होते हैं, ऐसे बेवकूफी की तरह ऐसा नहीं है कि दस खरगोश मार के छोड़ दिए, जितना उसको भूख है उतना ही खाएगा, है ना। एंड डाइवर्सिटी भी बढ़ाते हैं। यहां पर एक अच्छी केस स्टडी है पिजास्टर की। तो पिजास्टर स्टारफिश जो है इसको अमेरिकन पैसिफिक कोस्ट में रखा गया था और इसके साथ और भी ऑर्गेनिजम्स रहते थे। जब ये पिजास्टर स्टारफिश जो कि प्रीडेटर थी, जो खाती थी और ऑर्गेनिजम्स को, छोटे छोटे ऑर्गेनिजम्स को, जब इसको हटा दिया गया तो आपका देखा कि बाकी ऑर्गेनिजम्स ऐसा नहीं है बहुत तगड़े ग्रो कर रहे हैं, आपस में कंपटीशन करके मर गए। जैसा घर पे होता है ना, पेरेंट्स जैसे बाहर गए, छोटे भाई बहन डब्ल्यू डब्ल्यू स्टार्ट कर देते हैं सोफे के गद्दे नीचे लगा करके, है ना। पता लगा आए तब तक किसी की आंख फूटी हुई है ना, आंख के नीचे काला घेरा है, नीला घेरा है, है ना, सर पे चोट लगी हुई है, हाथ टेढ़ा हो रखा है, टुंडे उंडे होके बैठे बच्चे, राइट। यही होता है ना कि जब आपका ऊपर जो मास्टर था जब वो निकल गया तो नीचे वाले धमा चौकड़ी मचाते हैं, एक दूसरे के साथ लड़ते हैं। तो लगभग दस से भी ज्यादा इनवर्टिब्रेट्स की स्पीसीज एक्सटिंक्ट हो गई थी जब आपने इस प्रेडेटर को हटाया। यानी इस प्रेडेटर की वजह से ही अच्छी खासी डाइवर्सिटी थी। अगर ऊपर कोई बैठा हुआ है जो सबको रेगुलेट कर रहा है तभी अच्छे से काम चल पाएगा। उन्नीस सौ बीस में ऑस्ट्रेलिया में ना प्रिकली पियर कैक्टस इंट्रोड्यूस किया गया था। यह कैक्टस इतना खतरनाक था कि पूरे ऑस्ट्रेलिया को इसने घेर लिया था। जहां जहां पे कुछ नहीं है वहां पे प्रिकली पियर कैक्टस है, क्योंकि इसका प्रिडेटर नहीं लेके आए। अब प्रिकली पियर कैक्टस पे क्या था, कैक्टस था ऊपर पिंक कलर का एक फूल सा लगा हुआ था, तो हमें लगा यार बढ़िया प्लांट है, खूबसूरत है, उगाएंगे। पूरा ऑस्ट्रेलिया ही घेर डाला इसने, क्योंकि इसका प्रिडेटर लाना भूल गए, तो पॉपुलेशन पे कोई चेक लगा ही नहीं। अब इसके बाद इस प्रिकली पियर कैक्टस को खाने वाले मोथ लेकर के आने पड़े ऑस्ट्रेलिया में, वो इन प्रिकली पियर कैक्टस को खाने लगे और इनका नंबर फिर जाकर के कंट्रोल में आया, है ना। तो इसीलिए प्रिडेशन आपका जरूरी भी है। पैरासिटिज्म अगर आप देखेंगे तो कोई पैरासाइट है जो आपकी बॉडी पे रहता है तो आपकी बॉडी से न्यूट्रिशन ले रहा है तो उसका तो फायदा है भाई, आपकी बॉडी से न्यूट्रिशन ले रहा है तो आपका तो घाटा है ना, होस्ट का घाटा है, राइट। तो यहां पे अगर आप देखेंगे तो को एवोल्यूशन होती है कई पैरासाइट्स के साथ साथ। अगर हम समझ लीजिए हमारे अंदर कोई पैरासाइट आता है, लीवर फ्लूक आ गया, तो हम हमारी बॉडी के अंदर चाहेंगे कि लीवर फ्लूक ना आए, हम कुछ इम्यून स्ट्रेटजीज बनाएंगे उसके खिलाफ, और वो कुछ स्ट्रेटजीज बनाएगा हमें नुकसान पहुंचाने के लिए।
कि भाई मैं इसके इम्यून सिस्टम को कैसे चकमा दे दूं। तो दोनों के दोनों क्या करते हैं, को इवॉल्व करते हैं, एक दूसरे को चकमा देने की स्ट्रेटेजीज बनाते हैं, प्लान पे प्लान बनाते रहते हैं। तो जैसे काफी सारे हमारी बॉडी के अंदर आने वाले जो पैरासाइट्स हैं, एंडो पैरासाइट, उनमें क्या होते हैं, आपके क्लिंगिंग ऑर्गन्स होते हैं। वो हमारे किसी भी टिश्यू पे ऐसे लटक सकते हैं, फंसा सकते हैं अपने आप को, हुक लाइक स्ट्रक्चर होते हैं, तो हुक्स बोला जाता है इनको। और सकर होते हैं, एक जगह से खुद को हुक किया और नीचे आपका सकर लगा दिया, है ना, जो कि खून चूसता रहे, आपका बेसिकली न्यूट्रिशन लेता रहे। तो इस प्रकार के आपके ऑर्गन्स यहां पाए जाते हैं, है ना। ये चाहते हैं कि ज्यादा से ज्यादा रिप्रोड्यूस करें आपकी बॉडी में, तो इनके रिप्रोडक्टिव ऑर्गन्स बहुत बढ़ जाते हैं। डाइजेस्टिव सिस्टम की इनको जरूरत नहीं होती, तो ये लॉस कर देते हैं डाइजेस्टिव सिस्टम का, क्योंकि हमारे ब्लड से खाना ले रहे हैं तो पहले ही इनको प्री डाइजेस्टेड फूड मिल रहा है, है ना। सेंस ऑर्गन्स लूज कर देते हैं क्योंकि इनको वैसे भी हमारे ब्लड में घूमना है, जो कि एक रेगुलर पाथ पे घूमता है। तो इन्होंने अननेसेसरी ऑर्गन्स को लॉस कर दिया और रिप्रोडक्टिव कैपेसिटी को बढ़ा दिया, है ना, अपनी एडवांटेजेस को बढ़ा दिया। इस प्रकार से ये आपके इवॉल्व करते रहते हैं। तो कुछ पैरासाइट जो आपकी बॉडी के बाहर लग जाते हैं, जैसे माइट्स हैं, टिक हैं, लाइस हैं, जो आपके शरीर पे अगर लग जाएं तो बाहर से खून चूसते रहते हैं, जैसे डॉग्स की बॉडी पे लग जाते हैं, गाय भैंसों की बॉडी पे लग जाते हैं, राइट। ये क्या है, एक्टोपैरासाइट। और एंडोपैरासाइट जो आपके शरीर में अंदर घुस जाते हैं, तो एंडोपैरासाइट ज्यादा खतरनाक है और ये आपके ज्यादा इवॉल्व भी होते हैं। ब्रूड पैरासिटिज्म एक खास तरीके का पैरासिटिज्म है। यहां पे कुकू बर्ड जो है ये क्रो के नेस्ट में, क्रो के घोंसले में अंडा दे देती है। कुकू अपने बच्चों का खुद ख्याल नहीं रख सकती, तो ये क्या करती है, अपने अंडे क्रो के नेस्ट में जाके दे आती है और क्रो अब जो है उनको पालता है बढ़िया तरीके से, है ना। और ये अंडे एक जैसे दिखते हैं तो उसको पता नहीं लगता, उसको लगता है अपने ही अंडे। जब बच्चे फूट के निकलते हैं अंडे में से, उस टाइम पर कुकू अपने बच्चों को ले जाती है और क्रो जो है वो बेचारा अपना सोचता रहता है कि यार मैंने तो छह अंडे पाले थे, सिर्फ तीन ही क्यों बचे हुए हैं मेरे पास, है ना। तो यहाँ पे ममता के साथ खिलवाड़ होता है ब्रूड पैरासिटिज्म में। कुछ ऐसे पक्षी होते हैं जो सिर्फ ममता के साथ खिलवाड़ नहीं करते, उसके बाद और घटिया काम करते हैं। ये क्या करते हैं, अपने अंडे अच्छे तरीके से डेवलप कराए जाएं सामने वाले होस्ट से, इसके लिए क्या करते हैं, होस्ट के अंडों को लात मार के नीचे गिरा देते हैं। और कई बार ऐसा होता है कि जब होस्ट के बच्चे भी पैदा हो गए हैं, उस टाइम पर खुद के बच्चों को उठाते टाइम ये क्या करते हैं, उनके बच्चों को भी लात मार के, क्योंकि अभी उड़ना तो सीखे नहीं है, तो नीचे गिरा देते हैं। There are a lot of instances जहां पे होता है। तो ये जो पैरासाइट है बहुत ही बेकार पैरासाइट है, है ना, पर नेचर है भाई, है ना, क्या कर सकते हैं। कमेंसलिज्म, अमेंसलिज्म। अब अमेंसलिज्म देखो सबसे इजी है।
अमेंसलिज्म में क्या हुआ, एक का घाटा हो गया, एक की मौत हो गई और दूसरे को कोई फर्क ही नहीं पड़ा। अब मैं समझ लीजिए फंगस हूं, है ना, मेरा नाम है पेनिसिलियम, तो मैं पेनिसिलिन नाम की एंटीबायोटिक बनाता हूं, एक केमिकल बनाता हूं जिसका नाम है पेनिसिलिन। उसके सामने कोई बैक्टीरिया आएगा तो मर जाएगा। अब मेरी गलती थोड़ी है यार, मैं तो बनाता ही हूं पेनिसिलिन, मेरा तो नेचर ही है। अब तुम सामने आओगे तो मरोगे ही, तो बैक्टीरिया मर गया है ना, लेकिन मुझे कोई फर्क नहीं पड़ा क्योंकि मेरा तो ये केमिकल बनाना फर्ज है ना भाई, ये तो मेरी बॉडी के अंदर बनेगा ही, राइट। तो यहां पे अगर आप देखें तो आपको देखने को मिलता है एंटीबायोटिक सिक्रेटेड बाय पेनिसिलियम और ये बैक्टीरिया को किल कर देती है। तो एक को आपका घाटा हुआ, दूसरे को कोई फर्क पड़ा ही नहीं। कमेंसलिज्म इसका उल्टा है, एक को फायदा हुआ, दूसरे का कोई नुकसान हुआ नहीं, दूसरा न्यूट्रल है। जैसे अगर आप देखें तो यहां पर देख लीजिए, ऑर्किड जो है ये मैंगो के ट्री पे बैठ सकता है, बिल्कुल बैठ सकता है। तो मैंगो का पेड़ इतना बड़ा है, एक ऑर्किड ऊपर आ गया तो क्या दिक्कत है, सपोर्ट के लिए बैठा लिया, तो मैंगो का कोई घाटा नहीं। और आपका ऑर्किड इसके ऊपर बैठा है एज एन एपीफाइट, फाइट मतलब प्लांट पे, एपी मतलब ऊपर, तो प्लांट के ऊपर बैठ गया, ग्रो कर लेगा, कोई दिक्कत नहीं है। कैटल एंड एर्गेट आपने देखा होगा, गाय भैंसे जब चर रही होती हैं आपकी घास के मैदानों में तो पीछे एक सफेद कलर का पक्षी होता है, उसके पीछे पीछे जाता रहता है। तो गाय भैंसे जब घास पे चल रही होती है तो उनके पैर से वो घास दब जाती है और कुछ इंसेक्ट्स फ्लश आउट हो जाते हैं, दिखने लग जाते हैं। इतनी बड़ी घास में तो दिखेंगे नहीं, उनके पैर जहां पड़ते हैं, जहां जहां घास दब जाती है वहां इंसेक्ट थोड़े विजिबल हो जाते हैं एर्गेट को। तो एर्गेट का फायदा है और गाय भैंसे तो अपना चलेंगी ही, तो उनका कोई घाटा नहीं है, तो दोनों कमेंसलिज्म कर रहे हैं। Sea anemone and clown fish. अब क्लाउन फिश को अगर कोई परेशान कर रहा है तो ये कहता है कि भैया के पास जाऊंगी, बड़े भैया के पास। सी एनिमोन है, इसके पास स्टिंगिंग टेंटाकल्स है भाई, ये सीधा फेंक के मारता है, इसके सर पे एक रस्सी लगी हुई है, सामने वाले को हिप्नोटाइज कर देता है, कुछ केमिकल्स रिलीज करता है, सामने वाला पागल हो जाता है। तो जाहिर सी बात है बड़े भैया बचा लेते हैं क्लाउन फिश को। अब बड़े भैया के पास तो हथियार है ही, तो इनका कुछ घाटा नहीं है, क्लाउन फिश को यहां प्रोटेक्शन मिल जाती है। ये बात है, ये आपका बहुत ही बढ़िया तरीके से हमने यहां पर देख लिया है सारा का सारा काम। अब देखिए यहां पर ये लाइन शायद छूट गई थी, डिफेंस के लिए भी कई सारे एनिमल्स और प्लांट्स अपने आप को बचाने के लिए भी, है ना, कि इनको प्रीडेटर ना मारे, कई तिगड़म लगाते हैं, जैसे कैमोफ्लेज। अब आपका कोई मेंढक है, है ना, आपका कोई इंसेक्ट है, वो घास पे छिप सकता है, अपने कलर को चेंज कर सकता है जिससे वो बैकग्राउंड में पकड़ में ना आए। मोनार्क जो है आपकी बटरफ्लाई है, बहुत डिस्टेस्टफुल होती है और इसमें स्मेल भी आती है, बहुत खराब स्मेल आती है, तो ये अपने आप को बहुत दुर्गंधित कर लेती है कि कोई इसको ना खाए, है ना। तो एक पॉइजनस वीड पे फीड करती है अपनी लार्वल स्टेज में, जिससे कि इसके अंदर वो केमिकल जमा हो जाए और बहुत ही ज्यादा डिस्टेस्टफुल हो, तो इसको कोई खाए ही ना। अब कुछ प्लांट्स आपके कांटे बना लेते हैं, बोगनविलिया है, सिट्रस है, कैक्टस है, और कैलोट्रोपिस जो है, आंकड़ा जो है, ये कार्डियक ग्लाइकोसाइड बनाता है। तो अगर ये अकेला भी खड़ा है किसी बंजर जमीन पे, कोई जानवर हिम्मत नहीं कर सकता कि कैलोट्रोपिस को खाए, उसके अंदर ऐसा केमिकल है जो उनको झटपट हार्ट अटैक दे देगा, इसीलिए आपका यहां पर ये मस्त रह सकते हैं।
So this is our beautiful सा टॉपिक, बहुत प्यारा टॉपिक, तीन स्लाइड्स में कवर किया है और बहुत अच्छे से कवर किया है। एक एक शब्द अपने आप में एक एक कहानी है यहां पर। बहुत प्यारे तरीके से सारे कंसेप्चुअल टॉपिक्स को भी यहां पर हमने देखा और इनको समझने की कोशिश करी। I hope you really like this session. If yes, Vipu sir OP in the comment section please. और मैं मिलता हूं अगले सेशन में आपसे, जहां पर हम इसी आज की डिस्कशन को थोड़ा सा आगे बढ़ाएंगे। आज हमने organisms and population की चर्चा करी, आगे हम फंक्शनल यूनिट ऑफ ecology यानी इकोसिस्टम की चर्चा कर रहे होंगे एंड हमारी जो बायोडाइवर्सिटी है उसकी कंजर्वेशन के बारे में चर्चा कर रहे होंगे। उससे भी अगले सेशन में, यानी दो टॉपिक्स हमारे बचते हैं जिनके बाद हमारा पूरा का पूरा माइंड मैप रैप अप हो जाएगा। Alright, so thank you so much, जय हिंद। मिलता हूं आपसे अगले सेशन में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए, पढ़ते रहिए और बढ़ते रहिए। शुक्रिया।